जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है ANIL JADON, English faculty. आप सभी का स्वागत है Open Study परिवार में। ये है Vocab चालीसा की पहली क्लास। तो सबसे पहले मैं आपको Vocab चालीसा का एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन दूंगा, उसके बाद हम लोग क्लास की शुरुआत करेंगे। क्योंकि Vocab चालीसा के बारे में ये पहली क्लास है तो इस क्लास को सारे स्टूडेंट्स देखते हैं और ये प्लेलिस्ट में पहली क्लास जाती है तो सब लोग यहीं से शुरुआत करते हैं। तो आपको पूरी कहानी पहले पता होनी चाहिए, ठीक है। ये पहली क्लास है, थोड़ी सी स्पेशल होगी। तो सबसे पहले Vocab चालीसा है क्या, इसके अंदर किस तरह का कंटेंट मैंने डिज़ाइन करके आप लोगों के लिए प्लान करा है और इसको किस तरह से रन करेंगे, ये कितना बेनिफिशियल होगा और इसके अंदर कौन सा सेक्शन आपको कवर कराया जाएगा, इन सब चीज़ों पे बात कर लेते हैं, ठीक है। पहली चीज़, Vocab चालीसा एक <clears throat> एक ये कह सकते हो कि वोकैबुलरी का एक कंप्लीट सॉल्यूशन है। अब वोकैबुलरी के अंदर कई सारी चीज़ें होती हैं। देखो, सिनोनिम्स होते हैं, एंटोनिम्स होते हैं, वन वर्ड्स होते हैं, ईडियम्स होते हैं, ठीक है, फ्रेजल वर्ब वाला सेक्शन भी आ जाता है, प्रपोजिशन वाला सेक्शन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन इस Vocab चालीसा के अंदर आपको स्पेशली, स्पेशली पूरा कमिटमेंट नहीं है, मैं स्पेशली बता रहा हूँ, स्पेशली सिनोनिम, एंटोनिम और वर्ड मीनिंग, इन पे सबसे ज़्यादा काम होगा, ठीक है। अगर जब सीरीज को चलते चलते, ये कंप्लीट एक सीरीज है जिसमें पूरी तरह से वोकैबुलरी का सोल्यूशन होगा। एग्जाम आपका कोई सा भी है, किसी भी एग्जाम की, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको इससे बाहर वोकैबुलरी नहीं मिलेगी। वर्ड मीनिंग्स जो सबसे बड़ी कमजोरी होती है कि स्टूडेंट की, देखो वन वर्ड्स और ईडियम्स याद करना तब भी एक बार को आसान होता है, लेकिन वोकैबुलरी में क्या होता है, सिनोनिम एंटोनिम वाले पार्ट में वो कितना भी पढ़ ले उसको श्योरिटी नहीं मिलती है। मैं अगर आपको 500 से 1000 ईडियम्स दे दूंगा तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि इसमें से आपका एग्जाम फंसेगा, इवन 500 में से बोल दूंगा। लेकिन सिनोनिम्स एंटोनिम्स में मैं ये नहीं कह सकता कि आपको मैं इतने क्वेश्चन दे रहा हूँ जा करके चले जाओ, आपका इसी में से फंसेगा। इसीलिए मैं ओरिएंटेशन पे काम करना चाहता हूँ। मैं आपको इतने सारे वर्ड्स पार्शली देना चाहता हूँ, थोड़े थोड़े करके, जैसे कि डेली हम खाना खाते हैं, हम सालों साल जीते हैं, ऐसे आप डेली एक छोटी सी वोकैबुलरी की डोज लोगे और आप सालों साल चलोगे, यानी कि कई दिनों तक आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद आपका कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको वोकैब याद भी होगी, ओरिएंटेड, बहुत ज़्यादा ओरिएंटेड वोकैबुलरी मिलेगी। <clears throat> वोकैबुलरी की ओरिएंटेशन पे बहुत काम हो रहा है। तो ये सीरीज आपके लिए एकदम रामबाण साबित होने वाली है, जिसमें मेनली आपको सिनोनिम्स और एंटोनिम्स प्लस वर्ड मीनिंग और ट्रिक्स, ये सब आपको मिलेगा। अगर इन केस जब आपकी जो सीरीज़ है आगे कंटिन्यू होती है और सीरीज़ ऐसे ही रेगुलर चलती रही और अच्छा खासा प्यार आपका मिलता रहा, तो इसमें वन वर्ड्स और ईडियम्स भी ऐड करवा सकते हैं इसी सीरीज़ में। और अगर इस सीरीज़ में वन वर्ड्स और ईडियम्स ऐड नहीं होते हैं तो वन वर्ड्स और ईडियम्स की अलग से सेशंस आपके चलेंगे, ठीक है।
दूसरी चीज, वोकेबलरी की ये जो वोकैब चालीसा है ये कंप्लीट एक बुक आप लोगों के लिए तैयार हो रही है। वोकैब चालीसा के नाम से आप लोगों के लिए एक बुक तैयार हो रही है जिसमें आपको कंप्लीट वोकेबलरी का सोल्यूशन मिलेगा, सारे सेक्शन, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखें कि आने वाले टाइम में आपको वोकैब चालीसा के नाम से एक किताब मिलेगी, हार्ड कॉपी, ठीक है, समझ गए। चलो तो अब हम लोग क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आप देख रहे होगे ऊपर मैंने एक लाइन लिखी है <clears throat> और ये लाइन मैं हर एक वर्ड के ऊपर नहीं लिख सकता, हर एक वर्ड के नीचे मैं ये नहीं लिख सकता कि ये कौन से एग्जाम में वर्ड पूछा गया है, क्योंकि मैंने सारे के सारे वर्ड्स वो कलेक्ट करे हैं। कम से कम इस पूरी सीरीज का जो टारगेट है मेरे प्यारे साथियों वो लगभग दस हज़ार वर्ड्स है, यानी कि आपको दस हज़ार वर्ड्स कम से कम मैं इस सीरीज में कंप्लीटली कराने वाला हूँ। समझते, ये हमारा टारगेट है, ये हमारा टारगेट है इस पूरी सीरीज से, <clears throat> ठीक है। अब देखो आगे लिखा हुआ है asked more than twenty times in exams. एक एक ऐसा शब्द आपको मिलेगा जो मिनिमम दसियों बार एग्जाम्स में पूछा हो गया, मिनिमम दसियों बार, maximum twenty, ten to twenty times in different different examinations. कोई भी वर्ड यहां पे देखने को मिलेगा, एक भी फालतू वर्ड आपको इधर उधर का नहीं मिलेगा, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं जबरदस्त एकदम बेहतरीन तरीके से। आज की क्लास का पहला, पहली क्लास है और पहला शब्द है बीमोन। आपने कई बार ये वर्ड सुना होगा, बीमोन का मतलब क्या होता है। ऊपर लिखा हुआ है शोक मनाना। जब आपके साथ कुछ भी गलत हो जाता है या आपके किसी भी सगे संबंधी के साथ कुछ भी गलत हो जाता है तो आपको एक थोड़ी सी निराशा फील होती है, थोड़ा सा आप दुखी हो जाते हो, परेशान हो जाते हो, बेचैन से हो जाते हो। तब आप जो आपके जो रिएक्शंस होते हैं, जब आपकी जो सिचुएशन होती है उस टाइम पे आप क्या करते हो, बीमोन। अच्छा, पार्ट्स ऑफ स्पीच के नाम जरूर लिख लीजिएगा। जैसे ये वर्ड है तो आगे इसके लिख लेना कि ये वर्ब की तरह यूज करा जाता है, ठीक है। मैं चाहूंगा पर्सनली कि आप सभी लोग हर एक क्लास की प्रॉपरली नोट्स बनाएं, प्रॉपर नोट्स बनाएं वोकेबलरी के भी, और जो पीडीएफ है वो तो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। Open Study टेलीग्राम चैनल है, ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, आप मेरे से डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं। यहाँ पर भी आपको वोकेबलरी के छोटे छोटे पोस्ट मिलते रहते हैं, ठीक है। <clears throat> ANIL JADON ENGLISH करके, ठीक है। तो बीवेल, बीवेल का मतलब भी यही होता है, बीमोन का मतलब भी यही होता है, शोक मनाना, दुखी हो जाना, एक तरीके से विलाप करना, है ना। हाँ हाँ, डिसअपॉइंटेड जो रिएक्शंस होते हैं उनको कहते हैं, ठीक है। लिमेंट बहुत प्यारा फ्रिक्वेंट वर्ड है, ये कैसा है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड, ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड वर्ड है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड, ठीक है। ऐसे नहीं है कि ऐसे ही एक दो बार आया, नहीं, दसियों बार, दसियों बार, एक एक शब्द जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे आप लिखोगे लेमेंट के नीचे मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ। मॉर्न मोस्ट रिपीटेड वर्ड्स में से एक है। वेल करना, विलाप करना, दुखी हो जाना, रोना, बिवेल। अब देखो वेल विवेल दोनों एक जैसे लग रहे हैं, दोनों का मतलब सेम होता है। लेमेंट होता है, मॉर्न होता है। कितने वर्ड्स हो गए आपके पास? चार। चार ही आपके एंटोनिम्स हैं। जैसे चेरिश का मतलब होता है खुशी मनाना, क्या मेरे भाई? खुशी मनाना, एंजॉय करना, हैप्पी रहना, खुश रहना, रिजॉइस, डिलाइट, ठीक है, ये सारे के सारे शब्द होते हैं पॉजिटिव वर्ड्स। ठीक है, उम्मीद है कि आपको ये पूरा पैटर्न समझ में आ गया। एक छोटे से पैटर्न में आपको कम से कम कितने वर्ड्स मिल गए? नाइन वर्ड्स। नाइन वर्ड्स। अगर आपको ऐसे ऐसे मैं दस स्लाइड्स कराने वाला हूं तो वहां पे आपके पास कम से कम वर्ड्स कितने होंगे? नाइन्टी वर्ड्स। ठीक है, मिनिमम आप मान के चलोगे तो सिक्सटी वर्ड्स तो आप मान ही सकते हो, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, बेनिफैक्टर एक शब्द बना है जो कि बेनिफिट से बना है। बेनिफिट का मतलब होता है फायदा, और बेनिफैक्टर एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरे के फायदे में सोचता है। एक होता है बेनिफिशियरी, बेनिफिशियरी जिसको लाभ प्राप्त होता है, और एक होता है बेनिफैक्टर जो किसी के लिए अच्छा सोचता है कि यार मैं तुम्हें दस रुपए दे रहा हूं, मेरा नुकसान सही लेकिन आपका फायदा हो रहा है, इट मीन्स मैं बेनिफैक्टर हूं आपके लिए, समझ गए। तो बेनिफैक्टर का मतलब होता है उपकारी या फिर दानी कह सकते हो, एक ऐसा व्यक्ति जो किसी को दान देता है। ठीक है, हाँ, और ये नाउन की तरह यूज करा जाएगा आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच में। एक होता है बेनिफिशियरी जो प्राप्त करता है, ठीक है, ये होता है बेनिफिशियरी, ये होता है लाभान्वित व्यक्ति। क्या होता है? लाभान्वित व्यक्ति। एक वह व्यक्ति जिसको लाभ प्राप्त होता है उसको हम क्या कहते हैं? बेनिफिशियरी। और बेनिफैक्टर होता है देने वाला। ठीक है, एंजल होता है देवदूत, आपको पता ही होगा, देवदूत होता है एक ऐसा व्यक्ति जो दैवीय है, जिसके पास शक्तियां हैं, जिसके पास बहुत कुछ है और जो दूसरों के लिए अच्छा चाहता है, उसको हम एंजल कहते हैं। ठीक है, डोनेटर होता है दानी, मैंने आपको बता ही दिया है। डोनर भी आपका दानी होता है, बता ही दिया है। पैट्रॉन का मतलब भी यही होता है, दूसरों के लिए अच्छा चाहने वाला व्यक्ति, पैट्रॉन का मतलब भी यही होता है। ठीक है भाई, इसके बाद ऑपोजिट मीनिंग्स यानी कि एंटोनिम्स में आप लिखोगे एंटागोनिस्ट। एंटागोनिस्ट क्या होता है सर? <clears throat> एंटागोनिस्ट होता है विरोधी, ठीक है, विपक्षी। अगर आपके साथ कुछ अच्छा भी हो रहा होगा तो भी खराब करवा देगा, एक ऐसा व्यक्ति जो विरोध में रहता है। ये होता है वर्ब की तरह, अपोज वर्ब होता है, एंटागोनिस्ट नाउन आपका नाउन होता है, और ये जो ओपोनेंट है ये भी आपका एडजेक्टिव की तरह यूज करा जाता है, इसका मतलब ही विरोधी होता है। ठीक है, हाँ, ओपोनेंट ये भी विरोधी होता है, जो आपके विपक्ष में रहते हैं इनको बोला जाता है। बेनेडिक्शन, देखो बेनी जो शब्द बना है ना, बेनी एक रूट वर्ड होता है, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, एक रूट वर्ड होता है, आप रूट वर्ड से भी वोकेबलरीज याद कर सकते हो। जैसे रूट वर्ड में एक वर्ड होता है बेनी, बेनी का मतलब होता है अच्छा, एक ऐसा आदमी जो अच्छा होता है उसको बेनी कहा जाता है। जैसे इससे कई सारे वर्ड्स बन जाते हैं, मैं यहाँ पर लिख के बताता हूँ। जैसे एक होता है बेनिवोलेंट, एक होता है बेनिफैक्टर, ठीक है, एक होता है ये बेनेडिक्शन। तो यहां से आप कई सारे वर्ड्स जो है पढ़ सकते हो बेने से, ठीक है। अब बेनेडिक्शन क्या होता है आपको पता चल गया, ऊपर लिखा हो बेनेडिक्शन का मतलब होता है आशीर्वाद। जैसे मैंने कहा चलो सर मेरा कल एग्जाम है और मुझे कुछ ऐसा बता दो कि जिससे मैं एग्जाम दे के आऊँ। मैंने कहा ठीक है यार, आशीर्वाद है, सब कुछ अच्छा हो आपकी लाइफ में, तो मैं आपके लिए अच्छा सोच रहा हूँ, तो उसको कहते हैं आशीर्वाद। मैंने आपको आशीर्वाद दे दिया, तो ये होता है आपका आशीर्वाद कह सकते हो, वरदान कह सकते हो, स्पेशली अच्छा, ठीक है, एज अ नाउन यूज करा जाएगा। ऐसे ही बेनेवोलेंट एडजेक्टिव होता है, वन वर्ड में बहुत पूछा जाता है बेनेवोलेंट। ये होता है परोपकारी, जो दूसरों पे उपकार करता है, परोपकारी इसको कहा जाता है। समझ गए, ये वन वर्ड्स में मोस्ट रिपीटेड वर्ड्स में से एक है। इसको अगर आप नाउन में यूज करना चाहते हो, नाउन की तरह बेनेवोलेंस हो जाएगा, परोपकार, बेनेवोलेंस भी कह सकते हो। ये नाउन बन गया यहीं से, ठीक है, यहीं से देखो ये आपका नाउन बन गया, समझ रहे हो, एक वर्ड में से कई सारे वर्ड्स निकाल सकते हो, ठीक है। बेनेडिक्शन आपका बून हो गया, ये नाउन यहाँ पे लिखा हुआ है मीनिंग, ठीक है। और बेनिफैक्टर हो गया दानी, जो अभी अभी हम पढ़ के आए हैं। बेनिवोलेंस नाउन हो जाएगा, परोपकार हो गया, क्या हो गया मेरे भाई, परोपकार, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, ये आपका एडजेक्टिव हो गया परोपकारी। ऐसे ही इसका उल्टा होता है मैले, मैलेडिक्शन हो गया, क्या हो गया, मैलेडिक्शन हो गया, मैनेवोलेंट हो गया, मैलेवोलेंट हो गया, ठीक है, मैलेवोलेंस हो जाएगा। तो मैलेडिक्शन का मतलब होता है किसी को श्राप देना। मैलेडिक्शन क्या होता है, किसी को श्राप देना, समझ गए। और मेलेवोलेंट होता है ये किसी के बारे में बुरा सोचने वाला, ठीक है, बुरा चाहने वाला, एक ऐसा व्यक्ति जो किसी के लिए बुरा चाहता है उसको कहते हैं मेलेवोलेंट, ठीक है। तो बेनेडिक्शन का मतलब होता है आशीर्वाद। अभी तो सिर्फ एक वर्ड और उसके आसपास की चीज़ें चल रही हैं, अभी जो मेन चीज़ है सिनोनिम्स एंटोनिम्स वो तो अभी आए नहीं है। देखो ब्लेसिंग्स आपको पता ही है क्या होता है, ठीक है, आशीर्वाद, जो अच्छा आशीर्वाद होता है, बुरा नहीं, बुरा तो आशीर्वाद ही नहीं कहता, तो उसको श्राप कहते हैं, ठीक है, अभिशाप कहते हैं। बून वरदान होता है, है ना। बेनिसन, बेनिसन एक शब्द है बहुत प्यारा, बेनिसन का मतलब भी आशीर्वाद होता है। ये सारे सारे वर्ड्स का मतलब है आशीर्वाद, वरदान, है ना। ये कर्ज होता है शाप, शाप देना, ठीक है, किसी के लिए कुछ बुरा, देखो बुरा सोचना, है ना। मैलिशन, देखो मैलिशन बन गया, मैलेडिक्शन बन गया, बेनिशन बन गया, बेनिशन से मैलिशन बन गया। तो एम ए एल ई या फिर एम ए एल को आप रूट वर्ड मान सकते हो, ठीक है। हम्म, तो मैलिशन हो जाएगा, जो कि लिखा हुआ है, लिखने की जरूरत ही नहीं है, समझ गए। तो अब मैं उम्मीद करता हूं कि ये पैटर्न आपको पूरी तरह से बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।
एक होता है बीरेट करना। सर बीरेट का क्या मतलब होता है? जैसे आपने कोई गलत काम कर दिया, मैंने आपको फटकार दिया, इसी को बिलेट कहते हैं, बीरेट सॉरी। तो बीरेट का मतलब होता है डांटना। ये इंस्टाग्राम अकाउंट है, आपको छोटे छोटे वोकेबलरी के, जनरल वोकेबलरी के पोस्ट यहाँ पे मिल जाते हैं स्पोकन english से रिलेटेड, ठीक है। स्पोकन english से रिलेटेड आपके जो पोस्ट है वो इंस्टाग्राम जरूर फॉलो कर लीजिएगा, ANIL JADON ENGLISH करके, ठीक है। हाँ, और ये Open Study नाम से टेलीग्राम चैनल है जहाँ पे आपको पीडीएफ्स मिल जाते हैं। तो बिरेट का मतलब होता है फटकारना, डांटना। एज अ वर्ब आप इसको यूज करोगे, एज अ वर्ब आप इस वर्ड को यूज करोगे, ठीक है। रिबफ करना किसी को, मतलब रफली किसी से बात करना, उसे बदतमीजी से बात करना, मतलब ढंग से बात नहीं कर रहे हो आप, पोलाइटली किसी से बात नहीं कर रहे हो, ठीक है। कास्टिगेट होता है किसी से नफरत करना, कास्टिगेट करना, ठीक है, यानी कि किसी को फटकारना कह सकते हो, ठीक है। रेप्रीमेंड होता है, दोनों का मतलब होता है फटकारना। अब मैं आपको चीख चीख के तो नहीं, चिल्ला चिल्ला के तो नहीं बता सकता कि ये वर्ड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन आपको एक ही बार में बोल देना हूँ, एक ही बार में समझ लेना है। These words are very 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 most important, यानी कि reprimand is most frequently asked one word, one word antonym synonym कहीं कहीं मिलता रहता है, रेप्रीमेंड करना, ठीक है। डेट्रीमेंटल वर्ड, कई सारे वर्ड मिलेंगे, इतने सारे वर्ड्स मैं आपको कराने वाला हूँ, highly exam oriented. If you learn from vocab चालीसा, you don't need to choose any one, any source of vocabulary, कहीं से भी ना किताब की कोई जरूरत नहीं, बस आप आखिरी तक लड़ते रहना जब तक मैं कराऊं। आज ऐसा नहीं कि पहली क्लास देख ली आज तो आ लिए, कल छोड़ दी, दूसरी छोड़ दी। Regular, you have to be regular with this series, तब आपको फर्क पता चलेगा। प्रॉपर नोट्स तैयार करो, जो पढ़ा है उसको वेस्ट मत करो, जो पढ़ा है उसको रिकॉर्ड करो कि मैंने आज इतना पढ़ा। आप अपनी पढ़ाई, अपनी मेहनत को वेस्ट कर देते हो बिना नोट्स बनाए, ठीक है। सिनोनिम्स एंटोनिम्स में देखो कि फ्लैटर मतलब होता है किसी से प्यार से बात करना, चापलूसी करना, ठीक है, चापलूसी करना, ये होता है इसका मीनिंग, चापलूसी करना। अप्लाउड प्रशंसा करना होता है, किसी की तारीफ कर रहे हो तो किसी को डांट रहे हो, ठीक है। लाउड करना, प्रेज करना, these words are most opposite meaning of the given word berate. Berate का बिल्कुल उल्टा मीनिंग है इन वर्ड्स का, ठीक है। ब्लीक मतलब होता है बहुत ही डल, कोई ऐसी चीज है जो एकदम डल है, बेस्वाद है, बेकार है, है ना, थकाऊ उबाऊ है, बोरिंग है, है ना, तो उसको आप कहोगे, उसको आप क्या कहोगे, उसको आप कहोगे ब्लीक। ब्लीक का मतलब होता है एकदम डल, निराशाजनक, बिल्कुल बेकार। एडजेक्टिव की तरह आप इसको यूज करोगे। आप इसका हिंदी में लिख सकते हैं एक और मीनिंग, बेस्वाद, फीका फीका सा। जैसे मान लो कि आप <clears throat> मूवी देखने गए और आपको मूवी दिखा दी एकदम क्लासिकल बुजुर्गों वाली, या आपको गाने सुना दिए उन्नीस सौ, सत्रह सौ के सन सोलह सौ के गाने सुना दिए, तो वो वो वाला टाइप जो चीज़ें होती है ना, जो आपको मज़ा नहीं देती हैं, उसको कहते हैं डिसमल, ग्लूमी, ड्रेरी, बेकार, थकाऊ, उबाऊ, है ना, कोई ऐसी चीज़ है। एडजेक्टिव की तरह यूज़ करते हैं इन वर्ड्स को, ठीक है, क्योंकि ये क्वालिफिकेशंस हैं, पर्टिकुलर किसी वर्ड की क्वालिफिकेशंस बताते हैं कि ये बंदा कैसा डल है। अभी तबीयत मेरी बिल्कुल भी ठीक नहीं है, मेरा गला थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है, उसके बावजूद भी जब मैंने आपसे वादा किया है, मैंने आपकी सीरीज़ लॉन्च भी कर दी है, तो फिर पढ़ाना तो बनता है, ठीक है, इसीलिए पढ़ाना पड़ रहा है, but I am not able to speak और अटेंड द क्लास। तो इसकी वैल्यू ज़रूर करना कि विपरीत हालातों में भी या सिचुएशन ख़राब होने के बावजूद भी आपकी क्लास देते हैं, तो ये डेडिकेशन कहीं ना कहीं किसी स्टूडेंट के काम आना चाहिए, ठीक है। हाँ, ऐसा नहीं कि हम अपने काम के प्रति डेडिकेटेड हैं बट आप लापरवाही करते, फिर ना टीचर की मेहनत की कोई वैल्यू है, है ना आपकी मेहनत की कोई वैल्यू रहेगी। फिर ब्राइट का मतलब होता है एकदम मज़ेदार सी कोई चीज़, भव्य कह सकते हैं, एकदम चमकीला, भव्य मतलब एकदम एक्टिवनेस जिसको कहते हैं। प्लीजेंट मतलब होता है आनंद, ठीक है। कहाँ कहाँ आपको दिक्कत आती है, इन सब चीज़ों के लिए मैं आपको बीच बीच में गाइड करता रहूँगा, और वोकेबलरी को कहाँ से इम्प्रूव कर सकते हैं, क्विज कहाँ से लगाओगे, ये सारी चीज़ें मैं इम्प्रूव करता रहूँगा, ठीक है। <clears throat> बामी होता है, ठीक है, चेयरफुल होता है, हैप्पी, एकदम मज़ेदार सी कोई चीज़ है तो उसको कहा जाता है। एक होता है ब्लेज। ब्लेज का मतलब क्या होता है? ब्लेज का मतलब होता है आग, फायर। जब धधक होती है ना कहीं पे किसी चीज़ की, ऐसे विस्फोट जिसको बोलते हैं, स्पेशली आग का जो जो लपटें होती हैं, फिर एक तरीके से आग बोल सकते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में जब आग लग जाती है, धधक उठती है, उसको कहा जाता है ब्लेज, ठीक है। फायर हो गया, फ्लेम हो गया, और फायर स्टॉर्म हो गया, ठीक है, फायर स्टॉर्म। एक होता है फ्लेयर। फ्लेयर भी धधक होती है, इसको बोलते हैं धधकना। धधक स्पेशली ये नाउन की तरह यूज़ करा जाएगा तो आप धधक यूज़ करोगे, ठीक है। हाँ, धधक का मतलब समझते हो, जब आग की लपटें निकलती हैं एक साथ, उसको बोलते हैं फ्लेयर, ठीक है। और डार्क होता है एकदम अंधेरा, किसी चीज़ का कोई आग वाग कुछ नहीं, डल हो गया। डॉज्ड होता है, डॉज्ड एकदम एकदम अभी जो निराशाजनक आपने पढ़ा था ना, वही बेस्वाद, फीका फीका सा है, ठीक है, डल है, बुझा हुआ कह सकते हो, बुझा हुआ। डाउज्ड का मतलब होता है बुझा हुआ, शांत, जैसे मातम छाया हुआ, ठीक है, शांत कह सकते हो। हाँ, ब्लेज। नाउन और एडजेक्टिव दोनों तरह से आप इसको यूज़ करो, क्योंकि ये जो सारे के सारे वर्ड्स हैं ना, ये आपके एडजेक्टिव हैं और नाउन की तरह। जैसे डार्क है वो नाउन भी होता है और एडजेक्टिव भी होता है, ठीक है। हम्म। एक होता है बिविचिंग। बिविचिंग का मतलब होता है विच से बन, इसको याद कर सकते हो, ठीक है। बिविचिंग का मतलब होता है किसी को अपने वश में कर लेना, मोहित कर लेना, ठीक है, मोहित कर लेना या फिर आकर्षित कर लेना, ठीक है, आकर्षित करना, किसी व्यक्ति को अपनी तरफ खींच लेना, आकर्षित कर लेना, मोहित कर लेना, ठीक है। मैजिकल, अगर कोई चीज़ ऐसी है जो मैजिकल अट्रैक्टिव है, एन एन्चेंटिंग है एकदम, ठीक है, उसको कहते हैं। एक तो यार ये तो मज़ेदार सी चीज़ है, मज़ा आ रहा है। एक होता है मैकेबर। मैकेबर का मतलब समझते हो क्या होता है? मैकेबर होता है एकदम बेकार सी कोई चीज़, ठीक है, डिस्गस्टिंग कह सकते हैं, बेतुका, बाहियात, ठीक है, आप यहाँ पे लिख सकते हो बेतुका, कोई ऐसी चीज़ है जो बेतुकी है, ठीक है, आप एडजेक्टिव की एडजेक्टिव की तरह यूज़ करोगे, ठीक है, इसको आकर्षित करना नहीं, आकर्षक लिखना है इसकी जगह, ठीक है, यहाँ पे लिखो आकर्षक, अट्रैक्टिव, यहाँ पे क्या लिखोगे, अट्रैक्टिव, आकर्षित या फिर आकर्षक। एडजेक्टिव है ना, तो एडजेक्टिव की तरह ही वर्ड मीनिंग लिखने पड़ेंगे, ठीक है ना। चलो हाँ ठीक है, बाहियात, बेकार, डिस्गस्टिंग, रिपल्सिव होता है। आगे चलो, बेनेवोलेंट, देखो अभी अभी बताया था मैंने, बेने से ये वर्ड याद कर सकते हो। बेने जो वर्ड होता है रूट वर्ड होता है, बेने का मतलब होता है अच्छा, ठीक है, बेने मतलब होता है अच्छा। और ये वर्ड तो मैं अभी अभी बता के आया हूँ। बेनेवोलेंट मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो दयालु है, जो दूसरों के लिए सोचता है, दूसरों पे परोपकार करता है, उसको कहा जाता है। बिनाइन होता है सौम्य व्यक्ति, ठीक है, सौम्य, एकदम विनम्र व्यक्ति, कैसा, विनम्र, ठीक है ना। हाँ, कंपेंशनेट होता है जो किसी के लिए भी कंपेंशनेट करता है, मतलब चीज़ों को कंपेंसेशन देता है, यानी कि चलो यार तुम्हें दिक्कत है मैं तुम्हें देता हूँ, सहयोगी जिसको बोलते हैं। काइंड होता है दयालु, ठीक है, ये भी आपका कैसे होगा, एडजेक्टिव की तरह, क्योंकि ये वन वर्ड्स में पूछा जाता है ना कि ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के लिए अच्छा सोचता है उसको क्या कहते हैं, तो आप क्या जवाब दोगे, बेनेवोलेंट। एक दूसरों के लिए बुरा चाहने वाला मेलेवोलेंट होता है, चाहो तो यहाँ पर लिख सकते हो।
ठीक है, ये होता है। एक होता है एट्रोसियस, जो दूसरों के लिए बुरा चाहता है। बार्बरिक होता है क्रूर, क्रूर, इस पे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है कि कौन मर रहा है, क्या हो रहा है, किस पे क्या बीत रही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ब्रूटल भी होता है क्रूर। कलाउस होता है कठोर। ये बहुत रिपीटेड वर्ड्स है मेरे प्यारे, जरा हाईलाइट कर लीजिएगा कैलाउस वर्ड को, ब्रूटल को, ब्रूटलिटी, ब्रूटल सुना होगा, बार्बरिक सुना होगा, है ना। और एट्रोशियस, एट्रोसिटी होता है नाउन, ये तो आपका एडजेक्टिव है, ठीक है। ऐसे ही एक वर्ड होता है एट्रोसिटी, एट्रोसिटी ये होता है क्रूरता, इसका मतलब होता है क्रूरता, समझ गए। एट्रोसिटी में क्या होता है, क्रूरता। इसको याद भी हम मेट्रो सिटी से करते हैं। ब्लेमिश्ड का मतलब होता है दोषपूर्ण, एक ऐसा व्यक्ति या कोई ऐसी चीज जिसमें कोई खोट होता है, उसमें कोई दोष होता है, उसमें कोई कमी होती है, उसको कहते हैं कि ये चीज़ एकदम ब्लेमिश्ड है। एडजेक्टिव इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच हो जाएगा। कोई भी चीज़ या कोई पर्सन हो सकता है जो दोषपूर्ण है, डिफेक्टेड है, फॉल्टी है, फ्लॉड है, फॉल्टी है, इसमें फॉल्ट होता है, कोई कमी होती है, डिफेक्टिव होता है, स्टेन्ड होता है। और एक होता है एकदम स्पॉटलेस, एकदम निर्दोष। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो निर्दोष है या कोई ऐसा व्यक्ति है जो निर्दोष है। इम्पेकेबल, इम्पेकेबल का मतलब भी ये होता है त्रुटिहीन, इसको कहते हैं त्रुटिहीन हिंदी में। त्रुटि मतलब होता है हानि, ठीक है, त्रुटिहीन, ऐसी कोई चीज़ या ऐसा कोई व्यक्ति जिसके अंदर कोई कमियां नहीं है, ठीक है। फ्लॉलेस बोलते हैं, फ्लॉलेस मतलब इसमें कोई कमी नहीं है, एकदम परफेक्ट है, परफेक्ट भी कह सकते हो, ठीक है। ब्लेम का मतलब होता है आरोप लगाना, वर्ब की तरह आप इसको यूज करोगे, किसी को ब्लेम करना, ठीक है, एक्यूज करना, किसी को ब्लेम करना, चार्ज करना, ठीक है। एक्यूज लिखा है इसमें, नहीं लिखा है तो आप लिख लो, एक्यूज करना, ठीक है, चार्ज करना, चार्ज करने का मतलब होता है उस पर चार्ज लगा दिया आपने, ठीक है। रिप्रूव करना, रिप्रोच करना, है ना, अभियोग लगाना, अभियोग लगाना, इंडिक्ट करना, किसी की तरफ उंगली उंगली करना, उंगली करने का मतलब है कि उस पर उंगली उठाना। सेंस्योर होता है क्रिटिसाइज करना, मोस्ट रिपीटेड वर्ड्स में से एक है सेंस्योर, एसएससी का फेवरेट, क्रिटिसाइज करना, समझ गए, हाँ, ये क्रिटिसाइज वर्ड्स। इसके बाद आप आ जाओगे इधर, कमेंट का मतलब क्या होता है, अप्लाउज का मतलब क्या होता है, अप्लाउड, अप्लाउज, सारे वर्ड यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। मैं नीचे लिख देता हूँ अगर नहीं दिख रहा है तो। अप्लाउड भी होता है, अप्लाउज भी होता है, ठीक है। इन तीनों वर्ड्स का मतलब होता है प्रशंसा करना, ठीक है भाई, प्रशंसा करना। कमेंट का मतलब भी सराहना करना होता है, सराहना करना, ठीक है, किसी की तारीफ करना, किसी के बारे में कुछ अच्छा बोलना। तो ये एक आप लोगों का शॉर्ट क्लास ही रहा करेगा, क्योंकि वोकेबलरी का सीधा सा सिद्धांत है सीखने का कि आप बल्क में नहीं सीख सकते। बल्क में अगर सीखने की कोशिश भी करोगे तो आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा, ऑलमोस्ट जीरो। ठीक है, अगर मैं आज आपसे कहूँ कि बीस हज़ार वर्ड, दस हज़ार वर्ड याद कर लो, मैं दे रहा हूँ एक किताब, इस पूरी को पढ़ जाना, आपका एग्जाम निकल जाएगा। ये सच है, बट आप पढ़ नहीं सकते, एक साथ एक किताब को पढ़ नहीं सकते। आप उस किताब को पढ़ने के लिए एक एक पेज डेली पढ़ना पड़ेगा, तब जाके पाँच छः महीने में आप उस किताब को ख़त्म करोगे। उसी तरीके से मैं आपको किताब ना दे करके पहले किताब का सॉल्यूशन दे रहा हूँ, मैं पहले आपको सिखाने पे काम कर रहा हूँ। ठीक है, तो जो चीज़ मैं Vocab चालीसा एक बुक भी आपको मिलेगी, लेकिन जब तक अभी उस पर काम चल रहा है तब तक मैं आपको एक एक करके, एक एक पेज, एक एक चैप्टर करके मैं आपको धीरे धीरे पढ़ाते हुए चल रहा हूँ। बहुत सारा Vocab कलेक्शन आपके पास हो जाएगा, एक साथ नहीं पढ़ सकते, समझे। तो आपको डेली एक छोटा सा सेशन मिला करेगा, इतना ही बड़ा। ठीक है, कोशिश करेंगे इसमें और वर्ड्स बढ़ा देंगे, हाँ, लेकिन ऑलमोस्ट आधे घंटे का ही आपका सेशन रहा करेगा, जिसमें एक ओरिएंटेड वोकेबलरी का छोटा सा कलेक्शन पर डे मिलेगा। ठीक है, एक क्विक Vocab सीरीज की हमने सौ क्लासेस की पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, सेम ऐसे आप वो क्लास भी देख सकते हो, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है। ठीक है, चलिए शुक्रिया, thank you so much. PDF आपको इन दोनों टेलीग्राम चैनल्स पे मिल जाएगी। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।